Hello everyone, once again a very warm welcome to Current Affairs by Ravi YouTube channel. I am Aditi. So आज की वीडियो में हम मिशन Chandrayaan 3 से जुड़ी जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। जैसे कि आप सभी को पता ही होगा, आज जो हमारा मिशन Chandrayaan 3 है ये मून पे लैंडिंग करेगा आज शाम को छः बज के चार मिनट पे। तो मैं इस टॉपिक पे आपके लिए वीडियो लेकर आ गई हूँ जो कि काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग टॉपिक है 2023 का, और आपके एग्जाम में इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे। तो चलिए आज के हमारे सेशन को स्टार्ट करते हैं हमारे वेरी फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका, मिशन Chandrayaan 3 को कब लॉन्च किया गया था? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर ए। तो फ्रेंड्स 14 जुलाई 2023 को मिशन Chandrayaan 3 मिशन जो था इसे लॉन्च करा गया था। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की अगर हम बात करें तो Chandrayaan 3 जो था ये चाँद पर खोजबीन करने के लिए भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो द्वारा तैयार किया, तैयार किया गया एक तीसरा चंद्र मिशन था। इसमें चंद्रयान 2 के समान ही एक लैंडर और एक रोवर है, लेकिन इसमें जो है ऑर्बिटर नहीं है। तो Chandrayaan 3 का जो लॉन्च है फ्रेंड्स इसे करा गया था सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा को। कब? 14 जुलाई 2023 को भारतीय समय के अनुसार, अनुसार दोपहर दो बज के पैंतीस मिनट पे इसे लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका, Chandrayaan 3 ने चंद्रमा की सतह पर जो है वो कब लैंड किया है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का क्या रहेगा आपका? ऑप्शन नंबर ए, 23 अगस्त 2023 को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा, मिशन Chandrayaan 3 जो है इसे कहाँ से लॉन्च किया गया था? तो राइट आंसर आपका क्या रहेगा इस क्वेश्चन का? Option number B, Satish Dhawan अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से फ्रेंड्स Chandrayaan 3 मिशन को जो है वो लॉन्च किया गया था। हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करने से पहले हम इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो कवर करते हैं। तो देखिए जो मिशन Chandrayaan 3 था इसकी लॉन्चिंग करी गई थी 14 जुलाई 2023 को दोपहर दो बज के पैंतीस मिनट पे, और Chandrayaan 3 जो मिशन था ये भारत का तीसरा चंद्रमा मिशन था। जुलाई 2019 के चंद्रयान 2 का ही ये अनुवर्ती है और जिसका मुख्य उद्देश्य क्या है? चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर एक रोवर भेजना, यानी कि चंद्रमा के साउथ पोल पर एक रोवर भेजना। इस मिशन का जो फ्रेंड्स मुख्य उद्देश्य है वो है चंद्रमा की संरचना को और बेहतर ढंग से समझना। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मिशन Chandrayaan 3 के सफल लैंडिंग के बाद भारत जो है ये चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुँचने वाला कौन सा देश बन जाएगा? तो क्या राइट आंसर रहेगा आपका इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर ए। तो फ्रेंड्स यदि हमारा देश भारत जो है वो ऐसा कर लेता है तो भारत जो है ये चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुँचने वाला कौन सा देश बन जाएगा? पहला।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका, Chandrayaan 3 को कहाँ पर लैंड करना है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Chandrayaan 3 को किस रॉकेट से लॉन्च किया गया है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का है friends option number C, L V M three M four rocket से Chandrayaan 3 को जो है वो लॉन्च करा गया है। यहाँ पे बात आई है L V M three M four rocket की, तो इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। तो Chandrayaan 3 को L V M three M four rocket से जो है वो लॉन्च किया गया है और इससे पहले G S L V M K three के नाम से जाना जाता था। किस नाम से जाना जाता था? G S L V M K three के नाम से। देखिए अब इसका नया नाम है एल वी एम थ्री। तो एल वी एम थ्री का जो फुल फॉर्म है वो है लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री। वहीं इसका पुराना नाम जो था वो था G S L V M K three. उसका फुल फॉर्म क्या था? Geosynchronous satellite launch vehicle mark three. ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका, Chandrayaan 3 मिशन का जो फ्रेंड्स नेतृत्व है वो किसने करा है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? Option number B, C Ritu Karidhal द्वारा Chandrayaan 3 मिशन का जो है नेतृत्व करा गया है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं इस क्वेश्चन से जुड़े हुए। तो Chandrayaan 3 मिशन का जो नेतृत्व है ये करा सी रितु करिधल ने और इनका जन्म कब हुआ था? 1975 में, कहाँ पे? लखनऊ में। और फ्रेंड्स रितु करिधल जो है ये मिशन चंद्रयान 2 की भी निदेशक रह चुकी है इससे पहले, और अब Chandrayaan 3 के का भी नेतृत्व करा है इन्होंने। क्या नाम है इनका? सी रितु करिधल जी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका, Chandrayaan 3 मिशन के जो फ्रेंड्स निदेशक हैं वो कौन है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? Option number D, Mohan Kumar जो है वो Chandrayaan 3 मिशन के निदेशक हैं। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। तो इसके मिशन निदेशक जो है उनका नाम है एस मोहन कुमार। वहीं फ्रेंड्स एसोसिएट मिशन निदेशक हैं Chandrayaan 3 मिशन के जी नारायणन। ठीक है, परियोजना निदेशक कौन है? पी वीर मुथुवेल। वहीं वाहन निदेशक जो है वो है बिजू सी थॉमस। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो मैंने आपको बता दिए। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका, Chandrayaan 3 मिशन जो है फ्रेंड्स लॉन्च करने में कुल कितना खर्च आया? ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी रहेगा, कुल 615 करोड़ रुपए जो है वो खर्च आया है Chandrayaan 3 मिशन लॉन्च करने में। फ्रेंड्स अब मैं आपको चंद्रयान 1, 2 और 3 मिशन में जितने भी पैसे खर्च हुए हैं उनके बारे में बता देती हूँ। तो चंद्रयान 1 में हमारे देश को जो खर्च करना पड़े थे पैसे वो थे 386 करोड़। वहीं चंद्रयान 2 में कितने धनराशि लगी? 978 करोड़। और अब Chandrayaan 3 मिशन में लगी है 615 करोड़ रुपए। ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका, इसरो ने Chandrayaan 3 मिशन के कौन से तीन मुख्य उद्देश्य जो हैं वो निर्धारित करे हैं? तो क्या राइट आंसर रहेगा? ऑप्शन नंबर डी। तो उपयुक्त सभी जो हैं ये मुख्य तीन निर्धारित उद्देश्य हैं इसरो द्वारा। कौन कौन से हैं उनके बारे में जानते हैं। तो फ्रेंड्स चंद्रमा की सतह पर एक सुरक्षित और नरम लैंडिंग का प्रदर्शन, चंद्रमा पर रोवर की घूमने की क्षमताओं का प्रदर्शन, वैज्ञानिक अवलोकनों का प्रदर्शन करना जो है ये इसरो ने Chandrayaan 3 मिशन के तीन मुख्य उद्देश्य निर्धारित करे हैं। क्योंकि फ्रेंड्स जो चंद्रयान 2 मिशन था उसकी हार्ड लैंडिंग हुई थी, जिस वजह से हमारा चंद्रयान 2 मिशन जो था वो असफल रहा था।
इस वजह से Chandrayaan 3 मिशन जो है इसे जो है उसकी चंद्रमा की सतह पर एक सुरक्षित और नरम लैंडिंग करनी है, यानी कि सॉफ्टली लैंडिंग करनी है, ठीक है। और जो चंद्रमा पर रोवर की घूमने की शक्ति है, क्षमता है, उनका प्रदर्शन करना, एक तो ये तथ्य निर्धारित करा गया है और दूसरा जो है, तीसरा जो है वो है वैज्ञानिक अवलोकनों का प्रदर्शन करना, ठीक है। ऑल क्लियर। तो नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका, मिशन Chandrayaan 3 जो है ये भारत का चंद्रमा के लिए कौन सा मिशन है? ये तो आप सभी को पता ही होगा। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर है तीसरा। तो इससे पहले जो है हमारा देश पहला चंद्रमा मिशन को लॉन्च कर चुका है, कब? 22 अक्टूबर 2008 को। वहीं दूसरा चंद्रमा मिशन हमारे देश द्वारा लॉन्च किया गया था फ्रेंड्स 22 जुलाई 2019 को, और अब तीसरा चंद्रमा मिशन भेजा गया है 14 जुलाई 2023 को। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, मिशन Chandrayaan 3 की जो थीम थी ये क्या थी? तो राइट आंसर आपका रहेगा friends option number A, science of the moon जो था ये मिशन Chandrayaan 3 की थीम थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मिशन Chandrayaan 3 के लैंडर का क्या नाम रखा गया है? तो क्या राइट आंसर रहेगा? ऑप्शन नंबर ए, विक्रम जो है इसके लैंडर का नाम रखा गया है। मिशन Chandrayaan 3 के रोवर का क्या नाम रखा गया है? तो क्या राइट आंसर रहेगा आपका? ऑप्शन नंबर बी, प्रज्ञान जो है इसके रोवर का नाम रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा, रॉकेट वुमेन ऑफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है? तो क्या राइट आंसर रहेगा आपका? Option number B, Ritu Karidhal को friends rocket women of India के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखिए question, rocket man of India के नाम से किसे जाना जाता है? तो राइट आंसर आपका क्या रहेगा? Option number A, K Sivan जो है इन्हें रॉकेट मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मून मैन ऑफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है? तो राइट आंसर आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी रहेगा, मयिलसामी अन्नादुरई जो है इन्हें मून मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, Chandrayaan 3 अभियान के परियोजना निदेशक जो हैं फ्रेंड्स वो कौन है? तो ऑप्शन नंबर ए आपका एकदम करेक्ट आंसर है, पी वीर मुथुवेल जो है ये Chandrayaan 3 अभियान के परियोजना निदेशक हैं। चंद्रयान 1 अभियान के परियोजना निदेशक जो थे फ्रेंड्स वो थे मयिलसामी अन्नादुरई। चंद्रयान 2 अभियान के परियोजना निदेशक कौन थी? M Vanitha. Next question, mission Chandrayaan 3 को किसने लॉन्च करा है? तो right answer option number A रहेगा, इसरो ने। इसरो से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करते हैं तो Indian space research organisation ISRO का फुल फॉर्म है, जिसे कि हिंदी में कहा जाता है भारत अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। इसरो की जो फ्रेंड्स स्थापना है ये करी गई थी 15 अगस्त 1969 को और मुख्यालय कहाँ पे है इसके? बेंगलुरु में। वहीं फ्रेंड्स इसके अध्यक्ष हैं वर्तमान में 2023 में एस सोमनाथ और पहले अध्यक्ष जो थे वो थे इसरो के विक्रम साराभाई, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका, Chandrayaan 3 में इनमें से क्या नहीं है? तो क्या राइट आंसर रहेगा? ऑप्शन नंबर सी, ऑर्बिटर नहीं है। क्यों नहीं है उसके बारे में जानते हैं। तो चंद्रयान 2 में फ्रेंड्स लैंडर, रोवर और ऑर्बिटर था, पर Chandrayaan 3 के लिए ऑर्बिटर नहीं बनाया गया है। चंद्रयान 2 का क्योंकि जो ऑर्बिटर है ये पहले से ही ऑर्बिट में मौजूद है, ज़रूरत पड़ने पर क्या होगा इसी का इस्तेमाल किया जाएगा। वहीं Chandrayaan 3 में फ्रेंड्स ऑर्बिटर की बजाय क्या यूज करा गया है? स्वदेशी प्रोपल्शन मॉड्यूल, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, Chandrayaan 3 की चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफल लैंडिंग के बाद भारत जो है ये चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुँचने वाला कौन सा देश बन जाएगा? तो क्या राइट आंसर रहेगा आपका इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर ए, पहला। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, Chandrayaan 3 मिशन में इस्तेमाल हुआ रॉकेट एल वी एम थ्री का जो कुल वजन है वो कितना है? तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। तो फ्रेंड्स आपका राइट आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। 3900 जो है एल वी एम थ्री का कुल वजन है। कैसे है इसके बारे में जानते हैं। तो इसमें जो प्रोपल्शन मॉड्यूल है इसका वेट है कुल 2148 किलोग्राम्स, ठीक है। और लैंडर मॉड्यूल जो है इसमें उसका कितना वेट है 1752 किलोग्राम्स। वहीं रोवर का वेट है 26 किलोग्राम और टोटल कितना वेट हो गया nine three thousand nine hundred kilogram. Next देखिए क्वेश्चन आपका, चंद्रयान चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव क्षेत्र की सतह पर जो सॉफ्ट लैंडिंग है वो कौन करेगा? तो right answer option number B रहेगा फ्रेंड्स आपका। विक्रम लैंडर जो है ये चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के क्षेत्र में जो है सॉफ्ट लैंडिंग करेगा। Next question, Chandrayaan 3 mission के लॉन्च के समय जो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से ये किस देश की यात्रा पर थे? तो right answer option number D है आपका, फ्रांस देश की यात्रा पर थे। जब हमारा Chandrayaan 3 मिशन लॉन्च हुआ तब हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका, प्रोपोलेशन मॉड्यूल में चंद्रमा की ऑर्बिट से पृथ्वी के स्पेक्ट्रल उत्सर्जन और ध्रुवीय मीट्रिक माप का अध्ययन करने के लिए कौन सा उपकरण जो है वो लगा है? तो क्या राइट आंसर रहेगा आपका friends? Option number A, SHAPE नाम का। तो शेप का जो फुल फॉर्म है वो क्या है? Spectro polarimetry of habitable planetary earth. Next देखिए क्वेश्चन आपका, लैंडर पेलोड में तापीय चालकता और तापमान को मापने के लिए कौन सा उपकरण लगा है? तो क्या राइट आंसर रहेगा? ऑप्शन नंबर बी, चेस्ट। तो चेस्ट का जो फुल फॉर्म है वो है Chandra surface thermophysical experiment. Next देखिए क्वेश्चन आपका, लैंडिंग स्थल के आसपास भूकंप गतिविधि को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग होगा? तो राइट आंसर क्या रहेगा? Option number C, ILSA. ILSA का जो फुल फॉर्म है वो है instrument for lunar seismic activity, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, प्लाज्मा घनत्व और इसकी विविधताओं का अनुमान लगाने के लिए कौन सा यंत्र जो है वो लगा है इसमें? तो right answer option number C रहेगा, एलपी। और एलपी का जो फुल फॉर्म है वो है लैंगमुइर प्रोब। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, लैंडर स्थल के आसपास मौलिक संरचना प्राप्त करने के लिए किस यंत्र का प्रयोग होगा? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त दोनों। तो friends alpha particle x-ray spectrometer और लेजर इंड्यूस्ड ब्रेकडाउन स्पेक्ट्रोस्कोप जो है इन दोनों का प्रयोग होगा लैंडर स्थल के आसपास मौलिक संरचना प्राप्त करने के लिए।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका, चंद्रमा की शांतिपूर्ण मानव और रोबोटिक खोज के उद्देश्य से किसके नेतृत्व में आर्टेमिस समझौते को शुरू किया गया? तो राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर डी, अमेरिका के। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो आर्टेमिस समझौता जो है फ्रेंड्स, इसका संबंध किससे है? मून से। और भारत ने Chandrayaan 3 लॉन्च से पहले वर्ष 2020 में जो है आर्टेमिस समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Chandrayaan 3 के लिए प्रमुख रॉकेट इंजन का जो है वो क्या नाम है? तो क्या राइट आंसर रहेगा? Option number B, C twenty cryogenic engine जो है ये Chandrayaan 3 के लिए प्रमुख रॉकेट इंजन का नाम है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, Chandrayaan 3 में कितने मॉड्यूल्स हैं? तो राइट आंसर क्या रहेगा आपका? Option number B, 3। Important points की अगर हम बात करें फ्रेंड्स, Chandrayaan 3 में जो है तीन मॉड्यूल हैं। कौन कौन से? प्रोपल्शन मॉड्यूल, लैंडर मॉड्यूल और रोवर। प्रोपल्शन मॉड्यूल के बारे में जानते हैं कुछ, तो अंतरिक्ष मिशन पर जाने वाले यान का जो पहला हिस्सा होता है उसे कहा जाता है प्रोपल्शन मॉड्यूल, और ये किसी भी स्पेसशिप को उड़ान भरने में ताकत देता है। वही सेकंड पार्ट है इसका लैंडर मॉड्यूल, जो Chandrayaan 3 का ये दूसरा और महत्वपूर्ण हिस्सा है, इसे ही चंद्रमा पर उतारा जाएगा और रोवर को चंद्रमा की सतह तक सही तरीके से पहुंचाने की जो जिम्मेवारी है वो लैंडर मॉड्यूल की ही है। नेक्स्ट है रोवर हमारा, तो रोवर जो है ये चंद्रयान का तीसरा हिस्सा है फ्रेंड्स, और जो कि लैंडर के जरिए क्या करेगा, चंद्रमा की सतह पर उतरेगा और फिर मूवमेंट कर जानकारी जुटाकर जो है वो धरती को भेजेगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका, Chandrayaan 3 के जो लैंडर है इसमें कितने थ्रोटल सक्षम इंजन है? तो क्या राइट आंसर रहेगा? ऑप्शन नंबर बी, 4। तो Chandrayaan 3 के लैंडर में 4 थ्रोटल सक्षम इंजन है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन देखिए, वर्तमान में इसरो के जो फ्रेंड्स अध्यक्ष हैं वो कौन है? तो राइट आंसर आपका क्या रहेगा? Option number A, S Somanath जो हैं ये वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, चंद्रयान 1 मिशन को जो है फ्रेंड्स कब लॉन्च करा गया था? तो option number B right answer रहेगा आपका, 22 अक्टूबर 2008 को चंद्रयान 1 मिशन जो था इसे लॉन्च किया गया था। और इसे किस रॉकेट से लॉन्च करा गया था? P S L V X L C eleven से। चंद्रयान 1 जो था फ्रेंड्स, इसकी जब लॉन्चिंग हुई थी तब इसरो के जो अध्यक्ष थे वो थे जी माधवन। और चंद्रयान मिशन जो था ये फर्स्ट मिशन हमारा चंद्रयान, ये जो था ये पानु, इसमें क्या था, हमें चंद्रमा पर पानी के अणुओं का प्रमाण मिले थे चंद्रयान 1 मिशन में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका, चंद्रयान 2 मिशन को कब लॉन्च किया गया था? तो क्या राइट आंसर रहेगा? ऑप्शन नंबर ए, 22 जुलाई 2019 को हमने अपने देश का दूसरा चंद्रयान मिशन लॉन्च करा। आइए इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। तो चंद्रयान द्वितीय मिशन जो है ये 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया था और इसे जो है वो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्री हरिकोटा से लॉन्च किया गया था। इसमें फ्रेंड्स जो लैंडर का नाम था वो था विक्रम और रोवर का नाम क्या था? प्रज्ञान। चंद्रयान 2 लैंडर द्वारा चंद्रमा की सतह से 2.1 किलोमीटर दूर के पास पहुंचने के लिए कुल कितना समय लगा था? 48 डेज।
चंद्रयान टू मिशन में स्थापित प्रज्ञान रोवर में जो थे कितने पहिए थे? छः। और ये क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में पूछा गया है। चंद्रयान टू अभियान को भारत की किस शक्तिशाली रॉकेट से लॉन्च किया गया था? तो G S L V mark three rocket से इसे लॉन्च करा गया था चंद्रयान टू को। और जब ये Chandrayaan two mission friends launch हुआ था उस समय जो इसरो के अध्यक्ष थे वो थे के सिवन, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन हमारा, भारत ने पहले रॉकेट, अपना पहला रॉकेट जो है वो कब लॉन्च करा? तो राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी फ्रेंड्स, 21 नवंबर 1963 को हमारे देश भारत ने अपना पहला रॉकेट जो है वो लॉन्च किया था। तो ये 37 क्वेश्चंस हमने डिस्कस कर लिए हैं Chandrayaan 3 मिशन से जुड़े हुए, ठीक है। अब मैं आपको चंद्रमा जीके से जुड़े क्वेश्चन कुछ इंपॉर्टेंट बता देती हूँ। तो चंद्रमा से परावर्तित रोशनी जो है ये पृथ्वी तक कितने समय में पहुंचती है? तो राइट आंसर क्या रहेगा आपका? ऑप्शन नंबर बी 1.28 सेकेंड्स में। अन्य कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जानते हैं चंद्रमा से जुड़े हुए। फ्रेंड्स, चंद्रमा का जो व्यास है ये है 3475 किलोमीटर और चंद्रमा का जो गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी की अपेक्षा कितना है? एक बटे छः। चंद्रमा पृथ्वी से कितना दूर है? तो three lakh eighty four thousand four hundred kilometre जो है दूर है चंद्रमा पृथ्वी से। सबसे पहले चंद्रमा के धरातल पर उतरा मानव अंतरिक्ष यान कौन सा था? अपोलो 11, और इसे नासा द्वारा 1969 में भेजा गया था। सबसे पहला मानव रहित अंतरिक्ष यान चंद्रमा के धरातल पर कब उतरा? तो 1966 में उतरा था और इसे सोवियत संघ ने भेजा था। इसका नाम क्या था? लूना टू, ठीक है। नेक्स्ट देखिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। हम चंद्रमा के धरातल का कितने प्रतिशत भाग जो है वो देख सकते हैं? तो 59% भाग जो है हम चंद्रमा के धरातल का देख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, चंद्रमा पर कदम रखने वाला जो पहला व्यक्ति था वो कौन था? तो नील आर्मस्ट्रॉन्ग जो था ये चंद्रमा पर कदम रखने वाले पहले व्यक्ति थे और इन्होंने फ्रेंड्स अपोलो 11 मिशन के तहत 1969 में जो है यहाँ पे चंद्रमा पर अपने कदम रखे थे और इसी के साथ ये चंद्रमा पर कदम रखने वाले पहले व्यक्ति बन गए थे। चंद्रमा किसका प्राकृतिक उपग्रह है? हमारी पृथ्वी का। वहीं चंद्रमा के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो सेलेनोलॉजी कहा जाता है चंद्रमा के अध्ययन को। तो इसी के साथ हमारी आज की वीडियो कंप्लीट होती है। अब आपसे मैं टू क्वेश्चन का टेस्ट लूंगी जिसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन, Chandrayaan 3 को कहाँ पर लैंड करना है? तो फोर ऑप्शन है आपके पास, राइट आंसर आपने कमेंट बॉक्स में लिख देना है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, Chandrayaan 3 को किस रॉकेट से लॉन्च किया गया है? तो जो भी राइट आंसर होगा आपने कमेंट बॉक्स में लिख देना है। तो इसी के साथ वीडियो हमारी जो है ये कंप्लीट होती है और हमारी आप पेड PDF खरीद सकते हैं हमारी वेबसाइट W W dot Ravi books P D F dot com से। करंट अफेयर्स की पेड PDF है लास्ट सेवन मंथ की। यहाँ आपको सभी क्वेश्चन जो है करंट अफेयर्स के मिलेंगे टॉपिक वाइज, तो आप ज़रूर बाई करिए इस पेड PDF को और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाइए। और वहीं फ्रेंड्स अगर आपको इंग्लिश मीडियम में ये पेड PDF चाहिए तो आप हमारी रवि अदिति क्लासेस चैनल को विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको इंग्लिश मीडियम में इस पेड PDF का लिंक जो है वो मिल जाएगा, ठीक है। तो ज़रूर बाई करिए इसको अपने एग्जाम से पहले। और वीडियो आपको कैसा लगा ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं अपना फीडबैक। और नेक्स्ट वीडियो आपको जिस भी टॉपिक पे चाहिए वो भी आप मुझे ज़रूर बताएं, ठीक है। और अभी के लिए इतना ही, अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video.